आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो गैस चैले देख लेते हैं मारा अगला question क्या है find the value of under root 3 by 2 3 cos 23 minus sine 23 upon 2 तो देखिए question बहुत ज़्यादा complicated नहीं है इसमें हम पहले इनको separate कर देते हैं this can be written as 3 by 2 cos 23 degree minus 1 by 2 sin 23 degree ऐसे लिख सकते हैं इसको है ना तो देखिए अब बस इस question को हम simply satisfy करते हैं देखिए root 3 by 2 क्या होता है इसको sine के terms में लिख सकता हूँ sine 60 degree cos 23 degree minus half को मैं लिख सकता हूँ cos 60 degree sin 23 degree है ना यह तो basic चीज है sine 60 degree हमारा होता है root 3 by 2 और cos 60 degree हमारा होता है half तो वो चीज मैंने यहाँ पे apply कर दिया है ना तो अब देखिए यह क्या form कुछ एक form दिख रही होगी आप कोई है ना चले इस थोड़ा सा मैं इधर कर दूँ देखिए कोई form दिख रही होगी आपको यह और वो form है हमारी sine A cos B minus cos A sine B की form और यह किस के बराबर होता है यह होता है sine A minus B के बराबर है ना यही होता है ना sine A minus B के बराबर यह plus के बराबर होगा minus के बराबर यह हो जाएगा तो अब जब हम इसे solve करेंगे तो क्या आ जाएगा this will be equal to sine of 60 minus 23 degree ओके तो यह किस के बराबर आएगा यह आ जाएगा हमारा sine of 37 degree के बराबर है ना अब देखें यह हमारा answer है लेकिन option में तो ऐसा कुछ है नहीं तो हम क्या करते हैं इसको sine theta को मैं क्या लिख सकता हूँ this can also be written as cos 9 okay sin 37 को हम क्या लिख सकते हैं sin 90 minus 53 degree भी तो लिख सकते हैं और यह क्या हो जाता है हमारा cos 53 degree यहां कौन से identity लग गया ही मैंने cos 90 minus not cos 90 minus theta cos theta is equal to sin 90 minus theta यह वाली identity मैंने यहां पे लगाई है तो देखे यह अब देखे हमारे option में 53 वाले angles दिये हुए हैं और cos 53 हमारा option number 1 satisfy कर रहा है तो यह हमारा actual answer देखे answer हमारा यही था इन्होंने हलका सा option में घुमा दिया हमें कि एक और identity लगा दीजे और थोड़ा सा confuse कर दिया और यहां none of these अगर दिया होता तो बहुत सारे लोग उस पर click भी कर देते हैं या फिर उसको tick कर देते हैं तो be careful guys options इदर उदर लिखे जा सकते हैं आपको बस ध्यान देना और focus हकना then you'll be easily able to solve Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स 84004400 अपर